स्वागत है आप सब का मेरा गाउ मेरा देश सीरीज उतरपर्देश के एपिसोड नंबर 21 में जैसा आपने लास्ट एपिसोड में देखा मैं हूँ अपने सैंकिल पर और राइड कर रहा हूँ अपने मामाची के गाउं से चंडीगर्ड पंजाब की तरफ सुहान सफर है और ये मौसम हसीन है बिना खोने के डर के गूगल मैप के सहारे मैं अपने रास्ते पर आगे बढ़ रहा हूँ रास्ता बहुत ही खुबसूरत है कहीं हरे भरे पेड़ है बहता पानी है नदी के ऊपर बने फुल और खेतों में उगी हुई पीली सरसो गन्ने के खेत पॉपलर के उचे उचे पेड़ छोटी सी लिपिन साफ सुथरी तड़के दोनों तरफ पुगे हुए है बारिश का हुआ हुआ है हुआ हुआ है हुआ हुआ है हुआ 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 है तरह थी जगह है या सड़का रही है यह किसी का घर है जो 1994 में बना था और यह एक रब जाया यहां से बहरा है जो सिचाई के लिए यूज होता मैं इस 14 किलोमेटर सड़क पे निकल के रहे हाया हूं और यह फूर्टीन किलोमेटर ऐसे ही सड़क है इसके किनारे किनारे अब इसके किनारे पे यहां देखे इस तरफ देखेगा यह कितना बड़ा ताहर है यह ताहर आपके एक दम किनारे पे वहां एक स्कूल दिखाए है मुझे यहलो किलर का बोड है जो इंडिकेट करता कि वो स्कूल की बिल्डिंग है और उसके बिल्कुल सामने से रास्ता गुजर रहा है और यह एक मंदिर और इस मंदिर के पीछे मैं देखिया हरान था इतनी खुब शुरुत सी एक बिल्डिंग थी पुराने टाइम की बहुत पुराने टाइम की चांदार दिख रही थी पानी में इसकी परच्छाई और वो कमाल का था कि शनक पर चलते वे मुझे अपने राइट हैंड साइट पर यह एक बाग निदर आया और इस बाग के अंदर यह बिल्डिंग मुझे देखी चलिए मैं अपने साइकल यहां पार्क करके एक बार इस बिल्डिंग को बढ़ा पुरा पुरा है यह है यह है वो पुरानी बिल्डिंग की जिसे देखकर मैं इस्तरफ मुड़ाया एक जंडा उपर लगा है और यह बिल्डिंग है इते बड़ी है तो यह एटी में बनी थी अगर छोटी टे होते है तो यह बनी होती इट 60s 70s में इस तरह की महराव बाली चत यह तीन महराव बना के बीच में यह करके यह पुराना हमारा आकिर्यक्टेक्ट्र है और यह यह यूपे की यूपे की भाशा में हम इसे कानिस कहते हैं कानिस आपने मेरे मामा जी के और बाकी गाव में भी देखिए घरों में बढ़े होई यह चिमनी का कॉनसेट ऐसा है भी हमारा यहां इसी जगह पे मैं देख रहा हूँ और यह देखे इस तरह की ब्रेडिंग है लुकेट दूस लुकिंग प्योटे हो चट सब जगह महराब वाली है और दर पर यानि के दर्वाजे और दर जिसम कहते हैं यह भी महराब का ही बना है और हर एक कंब्रे में यह है एक छोटा सा चिम्दी जैसे है और उपर एक डेगरेशन के लिए समान लखने के लिए और यह आले हम इने आला बोलते है वो रोशंदान यह सामने दो कंब्रों से निकल कि जो बहार यहां में तो इस प्रफट अभी कितना खुला डुला चैट यह दर्वाजा नहीं खिडकी रही होगी बहार के एरिया में देखने के लिए कभी यहां लोग बसते थे आज यह एक खंडर है ऐसे जो बिल्डिंग्स है अभी जासे हमारे काओ में भी एक हवेली है वो बिल्डिंग एक्चल में नहरवाई के दपतर हुआ करते थे नहरवाई का कॉंसेट है कि अंग्रेजों के टाइम में वोटर डिल नहरवाई के दपतर इस तरह से बनाए जाते थे कुछ ऐसा ही मेरे गाउं जुड़ोदा में भी है जहां पर कहा जाता है कि जब अंग्रेजों को भगाया जा रहा था तो वहां पर भी बहुत बड़ा कांड हुआ था गाउं के लोग सब नहरवाई के दपतर में पहुंच नहीं जाता है एक दम अबंडल है वहाँ इसी तरह के पेड़ हो गए है बहुत सारे देखिए कुछ ऐसा ही कुछ आपको दिखने को मिलेंगे चलिए यहां से ब निकलते हैं मेरी आवरेज स्पीड सिरफ और सिरफ सतरह किलम पर की है तुब जग हो हो एक एंजार आपने पालों नहीं जा एप होग जिए ज़गर देखिना करने थे ऑप मोईल इसंतर हो जो पर जाए बहुत सारे शोट आत्में इसी एंगल से देखिने हैं इसमों मी जाए हैंग्दल हो जेशा से दिखना होगा है तो वोब और उने यहां फेक्स करके वो सब शॉट लिए थे, एक और कैमरा है जिसे मैं बूस करना है, इसका रिव्यू बहुत जलजी मेरे चैनल पर आने वाला है, ये है फीमी पाम, जिसमें इलेक्टोनिक गिंबल है, मैं फिसली इस ट्यूब के दोरान इसको काफी ज्यादा मेरा हैंडलिंग करना एक ज्यूब इंच को बहुत रफ्तफ होता है, और वह इस कैमरे पर इस जोगी मजर आना शुरी हो गया है, ये दो तीन बार गे चुका है, और आपके सब ठीक होगा, और बच्चे भी थे गाउं में जो इसे उप्रेट कर रहे हो, तो मैंने को दिया के चला ले को का को जा किए चला लेका है, चला कि एक मैरा च बढ़े मार आपके चला लेके चला लेका है चला किया है, आगे के तरफ मेरा मंजे लेशागन पूर्ड, तर लिगरमारगा, और वहां से खोते हुए है, चंड़गाश्यू एप्राश्यू ने प्राफों प्राफों एकर तो जो अ मिटने कर्स कर दोग्दारी हाँ वो आप रहला है जो एक रहला है जो एकर रहला है जो ढे मुबादा है जो एक रहला है लो पेपित प्रतीजाना था थाको में अारी प्रतीजाना प्रतीजाओ का रहाओं कर दो आजिए में इसाओं त्रुपपषाना थाका और रातीजाना ये लिए फासाना थान है देखे सामने मुझे लगता है कि यह है वो बाइपास और यह हो सड़क जो मैंने बाइपास से देखे थी और इस सड़क को मैंने कहा था कि छोटी है गाउं से होकर के जाएगी रिस्क क्यो लेना 35 किलो मेटर मुझे दिखा रहा था मेरी मंजल सामने साहरनपूर रूट की बाइपास है तो अब मैं हाईवे पर चड़ने वाला हूं यहां से आगे बढ़ कर तफरीदेर में लीजिए अब मैं बढ़ने वाला हूं उस रास्ती की तरफ जो मुझे कनेक्ट करेगा हाईवे के स मैंने अभी तक मैप में चेक नहीं किया है और मुझे लगता है कि यही है कि देखते है थोड़ी देर बात मैप भाई साथ क्या बोलते हैं कि यह नहीं है कि देखते है थार्वफू बाइपास पर मैं चड़ चुका हूं हाँ हाँ कि हुट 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 झाल झाल